Hello everyone, welcome to all. आज का हमारा टॉपिक है CSG और b rep। CSG का फुल फॉर्म होता है constructive solid geometry और b rep का फुल फॉर्म होता है boundary representation. क्या होता है CSG और क्या होता है boundary representation, सबसे पहले उसको हम एग्जांपल के साथ आपको बताता हूं। यहाँ पे CSG और boundary representation में दोनों ही केस में हम यहाँ पे 3D object बनाते हैं, यानी कि 3D object ये मॉडलिंग करते हैं। कोई भी ऑब्जेक्ट हो सकते हैं, वो चाहे वो कोन हो, रेक्टेंगल हो, टोरस हो, एज हो, वर्टिस, क्यूब, ब्लॉक एटसेट्रा, जो भी हो, हम क्या बनाते हैं इसमें एक सॉलिड मॉडल बनाते हैं। सॉलिड मॉडल का कहने का मतलब यह है कि ये 3D model होना चाहिए। 3D मतलब 3 डायमेंशनल व्यू होनी चाहिए। 2D की बात यहाँ पे नहीं चल रही है, 3D view की बात चल रही है। जैसे अगर एग्जांपल बोलो तो ये 3D view है। 3D का मतलब होता है 3 dimension. What is 3 dimension? आप फ्रंट व्यू भी देख पा रहे हैं, इसका टॉप भी आपको नजर आ रहा है और इसका साइड व्यू भी नजर आ रहा है, that is 3 dimension. तो इसी तरीके की 3D view हमको कंस्ट्रक्ट करने के लिए, हमको बनाने के लिए हम यूज करते हैं CSG का और हम यूज करते हैं बी रिप्रेजेंटेशन का। दोनों का काम एक है लेकिन नाम यहाँ पे अलग अलग है। और यहाँ पे CSG का क्या होता है अब मैं आपको बताता हूं। CSG इसमें लिखा हुआ है, सबसे पहले देखते हैं two or more entities are combined by a Boolean operation. यहां पे एक, दो या दो से अधिक यहां पे हम एंटिटीज का यूज करते हैं। इसके मदद से हम क्या बनाते हैं, एक सॉलिड ऑब्जेक्ट बनाते हैं या फिर एक प्रिमिटिव्स बनाते हैं। यहां पे एक शब्द लिखा हुआ है entities. What is entities? Entities basically आपका एक सॉलिड ऑब्जेक्ट हो सकता है, चाहे वो क्यूब हो, रेक्टेंगल हो, ट्रायंगल हो या किसी प्रकार का कोई सिलेंडर, टॉरस, कुछ भी हो, वो आपका एक एंटिटीज क्या बता रहा है, एक प्रिमिटिव्स। इसको किसी किसी बुक में प्रिमिटिव्स भी लिखा होता है, कंफ्यूज नहीं होइएगा। एंटिटीज और प्रिमिटिव्स दोनों का मतलब एक है। एंटिटीज क्या होती है, किसी भी तरीके कोई ऑब्जेक्ट्स, किसी भी तरीके कोई सॉलिड मॉडल को यूज करके हम यहाँ पे सॉलिड ज्योमेट्री बनाते हैं। एग्जाम्पल के साथ ये बताता हूं। यहाँ पे नाम लिखा हुआ है कंस्ट्रक्टिव। कंस्ट्रक्टिव का मतलब होता है कि हमको बनाना है, कंस्ट्रक्ट करना है। कैसे कंस्ट्रक्ट करना है, आइए एग्जांपल के तौर पे। सपोज मान लीजिए आपके पास एक स्क्वायर है, इस स्क्वायर के ऊपर एक सर्कल मैंने कर दिया। मेरी जो डिमांड थी वो डिमांड थी कि मैं एक सेमी सर्कल ड्रॉ करूं, मैं एक सेमी सर्कल ड्रॉ करूं। ये कंपनी वाले की डिमांड थी, ये आपकी डिमांड थी। आपको बनाना क्या है, क्या कंस्ट्रक्ट करना है, तो आपको एक सेमी सर्कल ड्रॉ करना है। सेमी सर्कल ड्रॉ करने के लिए मैंने सोचा कि एक काम करता हूं, सबसे पहले मैं एक स्क्वायर लेता हूं और एक सर्कल लेता हूं। इसके बाद यहां पे मैंने बुलियन ऑपरेशन लगा के, यानी कि बुलियन एक्सप्रेशन लगाकर जो भी इसका इंटरसेक्शन पार्ट था उसको मैंने रिमूव कर दिया और बचे हुए भाग ही को मैं ले लिया। जो भी इसके इंटरसेक्शन वाले पार्ट थे उसको मैंने क्या किया, हटा दिया और मेरे पास ये सेमी सर्कल ड्रॉ हो गया। इस तरीके से हम यहाँ पे कंस्ट्रक्ट किए। कहने का मतलब क्या हुआ, यहाँ पे आपने क्या किया, बनाया तो सॉलिड मॉडल। ये सॉलिड मॉडल आपका 3D भी हो सकता है। यहाँ पे मैं आपको 2D के माध्यम से समझा रहा हूँ, बट ये 3D बनाते हैं हम कंप्यूटर पे बनाते हैं, यानी कि CAD software पे बनाते हैं। तो यहां पे मैंने क्या किया, मुझे चाहिए था सेमी सर्कल, मैंने दो ऑब्जेक्ट्स को, दो सॉलिड मॉडल्स को मैंने यूज करके यहां पे बच्चे बाकी भाग को रिमूव कर दिया और जो मुझे चाहिए वो था वो मैं यहां पे डिमांड अपनी फुलफिल कर लिया, यानी कि सेमी सर्कल मेरा यहाँ ड्रॉ हो गया। इसी तरीके से एक और फिगर लेके मैं बताता हूं। सपोज मान लीजिए आपके पास किसी ऑब्जेक्ट को यूज करने के लिए कहीं पे आपको इस तरीके का फिगर चाहिए था। सपोज ऐसा मान लीजिए इस तरीके का आपको ऑब्जेक्ट चाहिए, तो इस तरीके का आपकी डिमांड है, ये आपको चाहिए। तो आप कैसे ऑब्जेक्ट ड्रॉ किए, आपने यहां पे भी सबसे पहले एक स्क्वायर लिया और स्क्वायर लेने के बाद इसके ऊपर आपने एक सर्कल ड्रॉ किया। सर्कल ड्रॉ करने के बाद आपने बोला कि इसके जो एक्सटर्नल पार्ट थे, इसके जितने भी एक्सटर्नल पार्ट थे उसको हम रिमूव कर देंगे with the help of Boolean operation. Boolean operation से एक्सटर्नल पार्ट को रिमूव कर देंगे और इंटरसेक्शन वाले पार्ट्स को हम केवल रख लेंगे। तो इंटरसेक्शन वाला पार्ट कौन सा था? ये इंटरसेक्शन वाले पार्ट, मैंने बाहरी वाले जितने भी इसके एक्सटर्नल पार्ट को मैंने रिमूव कर दिया और जो इंटरसेक्शन हुआ था जहां पे लोग इंटरसेक्ट हुए थे उसके पार्ट को मैंने रिमेन कर दिया। तो यहाँ पे मैं ये देख सकते हो ये मेरा डिमांड था और ये मेरा डिमांड क्या हो गया, फुलफिल हो गया। इस तरीके का यूज हम किसमें करते हैं, constructive solid geometry में करते हैं। लेकिन यहाँ पे इसमें कुछ प्रॉब्लम्स थी, इसमें कुछ प्रॉब्लम्स आई, तो इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए मैंने लेके आया b rep, यानी कि boundary representation आया। Boundary representation एक नया मेथड लेके आया। सपोज यहां पे मान लीजिए एक एग्जांपल और मैं बताता हूं आपको। अगर मान लीजिए आपके पास एक फिगर है कुछ इस तरीके से, सपोज मान लीजिए ये विनर ब्लॉक है, यानी कि यहाँ पे विनर नंबर 1 खड़ा होगा, 2 खड़ा होगा और 3 खड़ा होगा, इस तरीके का यहाँ पे विनर खड़ा होंगे। मुझे यहाँ पे एक मान लीजिए एक होल देनी है, यहाँ पे मुझे एक सिलेंड्रिकल होल देनी है। मैं सिलेंड्रिकल होल कैसे दूंगा, क्योंकि प्रॉब्लम्स ये हुई कि सिलेंड्रिकल होल कैसे दूंगा, इसलिए कि यहां पे हमने तो ब्लॉक का यूज किया है, हमने यहां पे एक अलग ब्लॉक का यूज किया, ये दूसरा ब्लॉक था, ये तीसरा ब्लॉक था, हमने अलग अलग क्यूब का यूज किया, क्यूब का यूज करके हमने एक 3D object बनाया। यहां पे ऐसे किया हमने अलग अलग क्यूब का यूज करके 3D object बनाया। बट यहां पे अगर मुझे होल करनी हो तो मैं किस मेथड से करूंगा, यहां पे ये प्रॉब्लम आई। इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए मेरा आता है boundary representation. Boundary representation basically इसका नाम से ही आपको समझ में आ रहा होगा, boundary representation. हमने यहां पे क्या पढ़ा, constructive solid geometry. Solid geometry बनाना था किसके माध्यम से, कंस्ट्रक्ट करके, हमको कंस्ट्रक्ट करके बनाना था। यहां पे boundary representation, इसमें भी हम सॉलिड ज्योमेट्री बनाएंगे, लेकिन कैसे, बाउंड्री का उपयोग करके। बाउंड्री का उपयोग करके मतलब हमने यहां पे एक चीज देखा कि कोई भी चीज अगर हम ड्रॉ करते हैं, उस ड्रॉ करते टाइम हम सिर्फ उसके बाउंड्री लेवल को अगर फोकस करें या फिर उसको हम कंसंट्रेट करें तो हमको जो डिमांड चाहिए होगी वो हमारी डिमांड फुलफिल हो जाएगी। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे होल अगर बनाना है मुझे, एक सिलेंड्रिकल होल बनानी है या एक लूप बनाना है मुझे, इस लूप को बनाने के लिए ये पॉसिबल नहीं था कि CSG इसको फुलफिल कर पाए, इसलिए मैंने यहाँ पे क्या किया, boundary representation का यूज किया। कैसे यूज किया देखिए, ये आपको मालूम है, ये जितने भी फेसेस हैं इसको फेसेस कहा जाता है, फेसेस। ये हमारे एजेस होते हैं, जितने भी हैं ये एज हुए, ये एज, ये एज, ये एज, ये सारे क्या है हमारे एजेस हैं, और ये वाले पार्ट कितने हैं इसके फेसेस कहलाते हैं। इसी तरीके से जो भी एज का इंटरसेक्शन पॉइंट, जहां भी एज मिलते हैं उन मीटअप पॉइंट को क्या कहा जाता है, वर्टिसेस कहा जाता है। तो एज, वर्टिस और फेसेस को अगर हम ध्यान रखें तो हमारा ये ड्रॉ हो सकता था, क्योंकि हमने यहाँ पे अलग अलग ऑब्जेक्ट्स का यूज नहीं किया, हमने यहाँ पे अलग अलग एंटिटीज का यूज नहीं किया, हमने यहाँ पे फेसेस, एजेस, वर्टिसेस को ध्यान में रखते हुए हमको जो डिमांड चाहिए था, जो सॉलिड ऑब्जेक्ट चाहिए था, वो चीज हम यहाँ पे बना लेते हैं। लेकिन यहाँ पे CSG में क्या होता था, हमको जो भी चीज चाहिए थी हम बहुत सारे एंटिटीज का यूज करके उस चीज को बुलियन ऑपरेशन लगा के हम उस चीज को एलिमिनेट करके जो मुझे चाहिए होता था वो मैंने यहाँ पे लाता था। लेकिन CSG में हमने ऐसा नहीं किया। Boundary representation में क्या होता है, boundary representation में या b rep में क्या होता है, हम केवल और केवल बाउंड्री को मद्देनजर रखते हैं, उसके बाद हम वहां पे जो भी हमको वहां पे ड्रॉ करनी होती है ड्रॉ कर लेते हैं with the help of edge, vertices और फेसेस। यहां पे एक शब्द और लिखा हुआ आप देख सकते हैं, CSG model does not stored geometry of vertices, faces, edges. ये किसी भी तरीके का कोई भी डाटा स्टोर नहीं करता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, हम यहाँ पे एक्सप्रेशन लगा के बाकी चीज को तो एलिमिनेट कर दे रहे हैं, हमको जो चाहिए होता सिर्फ हम वो मिल जा रही है, बाकी चीज को एलिमिनेट कर देते हैं। तो यहाँ पे वो एज, फेसेस और वर्टिसेस का ये डाटा नहीं रखता है। यहाँ पे ये इसकी भी कमी थी, लेकिन यहाँ पे हम एजेस, वर्टिसेस और फेसेस सबका हम डाटा रख रहे हैं, तो ये चीज भी यहाँ पे कमी देखने को मिली हमारे CSG में, इसलिए हमने यहाँ पे बी रिप्रेजेंटेशन का यूज किया। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, इसी तरीके का और इन्फॉर्मेटिव मैं वीडियोस आपके लिए लाता रहूंगा। तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद, बाय बाय।